Good morning बच्छो, मैं आपकी computer की माम, ठीड़ेणू माम, ठीके, आज मैं आपको computer के बारे में पढ़ाओंगी, first chapter है आपका ये computer का, hindi medium का, ठीके, compute tech, ठीके, modern genesis की ये book है, इसमें देखी हम computer के बारे में पढ़ेंगे, आज, कि computer का कहां कहाan use होता है, ठीके, data, processing, परिणाम, जो φτιDo p2P इसके पार्ट के बारे में जैसे मालेटर है स्पीटर है ट्वीपर। गुड्मारिंग स्टूरेट्स थार्ट का हम gates đएक प्रैठें गॿया मैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, फॉर्स चेप्टर स्टार्ट करते हैं, हिंदी मीडियम का, कम्प्यूटर एक इलेक्ट्रोनिक मशीन होती है, और इसे कारे करने के लिए बिजली की जरूरत होती है, ठीक है, और ये कारे बहुत ही जल्दी कर लेता है, और बहुत ही आसानी स से कर लेता है वह बहुत सही तरीके से करता है क्यक्कि कई-बर होता है ना हम बहुती वर्बली करते हैं तो कई-बर जल्दभाजी में गलत होनी की आशेंकर रहती है कि कहीं गलत नहीं लेकिन जब computer पर हम सही instructions दे के उसे काम करेंगे तो वो हमारा जो है वो सही रिजल्ट देता है ठीक है तो computer-driven devices से मिलके बना होता है जैसे कि आप पहले पर चुके हैं कि electronic data processing machine है कि आप electronic रूप से जैसे data है कोई भी आप इसमें डालेंगे तो उसकी मतलब processing होके और वो आपको result सही देता है ठीक है तो यह एक data processing machine है आप देखिए data क्या होता है data होता है सूचनाओं में तथ्यों के समों को data कहते हैं जैसे कोई भी information है आपका नाम है address है आपकी जियो भी है means date of birth है ठीक है जो भी आप उसमें feed करते हो computer में जो आप डालते हो keyboard की help से वो सारा data कहलाता है processing होती है प्रक्रिया जब भी हम कोई भी data डालते हैं तो उसका परिणाम निकालने के लिए computer क्रिया करता है मैं इस प्रक्रिया करता है उसे processing कहते हैं और आकड़ों पर computer द्वारा गढ़ना करना processing कहलाता है next step परिणाम जब processing हो जाती है जैसे computer है आपने data उसमें डाल दिया computer में तो जब आप feed करने के बाद फिर उसमें processing होती है प्रक्रिया होती है फिर उसके बार जैसे कई बार होता है कई बार आप कोई चीज डालते हो computer में मतलब उसकी help से keyboard की help से कोई भी feed करते हो तो उसमें दिखा रहा होता है processing लिखा होता है न मीज प्रक्रिया हो रही है वह आपका रिजल्ट शो होने वाला है फिर उसके बार से आपको परिणाम दिखाई देता है मीज दिए गए निर्देशों में संकीत कि अधार पर अंत में जो आवश्यक सूचना आपको प्राप्त होती है means जो लास्ट में आपको दिखाई देता है वो क्या होता है उसका परिणाम होता है अब देखे एक्जामपल है 15 गुणा 3 जो 15 गुणा 3 आप जैसे आपने ये input डाला ठीक है की बोड की help से आप उसमें फीट करते हो computer में और फिर उसके बाद से उसकी processing होती है जब आप कर ते हो फिर इसके बाद से आपको जो result दिखाई देता है ये processing हो गई ये आपने instruction दिया ठीक है यह आपने उसमें डाला और फिर उसके बाद से जो रिजर्ट दिखाए देता है 45 15 गुणा 3 किता होता है 45 means 45 अब input क्या होता है computer में data डालने की जो प्रत्रिया होती है वो क्या कहलाती है स्टोरेज क्या होता है देखी आप computer keyboard या mouse की help से computer में data डालते हो कोई भी information है नाम है कुछ भी डालते हो तो वो अपनी memory में save कर लेता है next है आपका देखी output output क्या होता है कि computer की monitor पर दिखने वाला परिणाम जो होता है जैसे यह है ठीक है वो output कहलाता है देखी example दिया हुआ है यह हो गया input इसकी help से आपने कुछ भी feed करा ठीक है computer में आपने instruction दिया इसमें होती है processing प्रकिरिया होती है उसके बाद आपको जो result द दिखाई देता है वो होता है आपका output ठीक है आपने movie डाली movie का नाम डाला इसमें ठीक है कि यह movie हमें देखनी है इसमें processing होती है और उसके बाद आपको result यहां दिखाई देता है screen पी ठीक है next है देखी कि computer के गुण इसके features क्या क्या होते है computer के कई फायदे होते हैं और यह इतना लोगप्रिय हैं जैसे computer कभी ठकता नहीं है कभी tired नहीं होता और आप इसे जितना मरजी काम कर सकते हैं जितनी बार काम कर सकते हैं अगर आप एक ही पंक्ति को 100 बर लिखना चाहें तो आप लिख सकते हो computer कभी भी उपता नहीं है होता है नहीं कई बर हम एक की काम को 10 करते हैं तो हम भी जाते हैं करते-करते अना सुबह से शाम तक बैठे बैठे लेकिन इसे कंप्यूटर है आप उसे जपना मर्जी काम लेले वो कभी भी ठकता नहीं है ठीक है और वह मनुष्य से जिज़्ादा तीव्रगती से भी करता है में स्तेजी से भी करता है और computer के क्या होता है सही निर्देश दिये जाते हैं तो वो उसकी अनुसार क्रिया करता है ठीक है और तीवरगती से कर देता है अगर आप उसे सही निर्देश देते हैं तो ही उसका परिणाम जो होता है सही निकलता है अधरवाइस क्या होता है वो आपको इंस्ट्रक्शन दी है तो वो गलत परिनाम दिखाता है ऐसा नहीं है कि वो अपनी मर्जी से सही कर लेगा तो कि computer का कोई दिमाग नहीं होता computer हमारे दिमाग से चलता है means उसे operate करना पड़ता है अगर आपने सही तरीके से उसे instruction नहीं दी है तो उसका result भी आपको सही नहीं मिलेगा तो computer की उपयोग देखिए कहां कहां होते हैं school में घरों में project कारे बनाने में और सूच्णाओं को store करने के लिए इसका use किया जाता है schools में भी है जैसे घर में भी है तो हम बहुत बार इसका use करते हैं और computer का use का रहा लिए में जैसे offices वगेर में हिसाब किताब रखने में data रखने में कोई file है या वैसे है उसे save करने के लिए इसका use होता है ठीक है और computer का use हम होटलों में booking करने के लिए भी करते हैं न कहीं जैसे आपको घूमने जाना है या वैसे आपको booking करानी है किसी hotel की तो आप पहले से computer के help से उसे booking कर सकते हूं ठीक है व्यापार करने के लिए भी या computer का use जो है railway में हवाई जहाज में उसकी जानकारी या आरक्षन करवाने के लिए जो reservation कराते हैं हम पहले से हो जाते हैं reservation आप कहीं घूमने जा रहे होते हैं तो उसकी भी हमें computer के help की जुरूत पड़ती है और computer का use हम फिल्मों में wishes प्रभाव जैसे की effect डालने में हम करते हैं जैसे संगीत है या खेल है मनुरंजन है इसके लिए हम इसका use करते हैं नेक्स है देखिए computer का use हम library में भी करते हैं पुस्कों के आकड़े रखने में भी इसका use किया जाता है और next है computer का use हम मौसम के पूर्वन उमान के लिए भी करते हैं satellites चो होते हैं इसके through हम जानते हैं कि आज का मौसम कैसे होने वाला है आंदी है तुफान है ठीक है तो यह सारी जानकारी हमें इससे मिलती है अब देखिए कुछ vicious computer भी होते हैं कुछ ऐसे computer भी होते हैं specific जिनका use हम अंत्रिक्ष में वास्तुकला के शेतर में और पुलिस द् प्राइम है या फिर space में उसका use होता है satellites वगेरे के बारे में जानने के लिए कुछ रहो planets के बारे में जानने के लिए है तो कुछ वो vicious computer होते हैं next है देखी computer के भाग अब हम पढ़ेंगे computer के कितने parts होते हैं अब देखिए यह है keyboard है mouse है speakers है monitor है CPU है यह computer के parts होते हैं तो computer कई भागों से मिलकर बना होता है यह input output प्रक्रिया पर कार्य करता है और इसके कुछ भागों पर input device और कुछ को output device भी कहते हैं ठीक है तो आज देखी बिटा हम इतना ही पढ़ेंगे यह आपके question है जो आपको करने है computer किसे कहते हैं और computer को electronic data processing machine क्यों कहा जाता है और computer क पांच उपियों बताइए ठीक है और रिक्तस्थान यह आपको फिल करने है computer 8- device है यहां से लेके और यहां तक तो यह आपको homework है बच्चों हम next class में मिलते हैं तब तक ठीक है